Hello everyone, welcome to LearnSure. देख गाइस, इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा PUNJAB and HARYANA court में जो चंडीगढ़ रीजन की वैकेंसी आई है आपकी, उसके बारे में। देखिए, मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो वैकेंसीज आती है ट्रिपल एस सी की, मतलब society for centralise recruitment of staff in subordinate courts की जो वैकेंसी आती है, सबसे पहले जनरली ये PUNJAB and HARYANA court की जब निकालते हैं, सबसे पहले निकालते हैं PUNJAB रीजन की, उसके बाद या तो ये हरियाणा की court की निकाल देते हैं या चंडीगढ़ की। तो इस बार उन्होंने chandigarh court की निकाल दी है और इसके बाद आएगी आपकी हरियाणा की। PUNJAB की ऑलरेडी 749 सीटें अनाउंसड है, चंडीगढ़ की इन्होंने अनाउंस कर दी है 12, अभी देख लेंगे क्या अच्छे से। और हरियाणा में लगभग आप मेरी मा-, अगर मेरे को जो, अ, एंटिसिपेट करूँ तो 250 से 350 आपकी वैकेंसी उसमें भी आएगी। तो लगभग देखो Supreme court की वैकेंसी आपकी लगी हुई है जो आपका पेपर होगा, उसके बाद PUNJAB and HARYANA court की clerk की लग चुकी है, इसके अलावा चंडीगढ़ की भी आ चुकी है, अब हरियाणा की और आएगी और उसके बाद आपकी delhi district court की भी आएगी। तो अब आपके लगभग मान के चलो आपके पास 2000 सीटें आने वाली है लगभग, या दो हज़ार तो पंद्रह से 2000 के बीच में आपकी सीटें आएंगी। तो मेरी आप लोगों को एडवाइस और सजेशन ये है कि अगर आपका गोल एक्चुअल में court के अंदर जाने का, तो इससे बड़ा और गोल्डन पीरियड आपको नहीं मिलने वाला। ठीक है इस आगे पढ़ते हैं। देखो जो आपकी एप्लीकेशन वो स्टार्ट हो जाएंगी 3 तारीख से और जो आपकी लास्ट डेट है वो 24 है, 9/2022 और रात को 12 बजे तक ये टाइमिंग है इसकी। अच्छा, एक थोड़ा सा और मैं आपको समझाता हूँ। clerk, देखो इस पोस्ट का नाम है clerk. अगर आप बात करें delhi high court की या delhi district court की, तो उसके अंदर हम बोलते हैं जे जे ए, जे जे ही आपके एलमत होते हैं, ध्यान रखना इसको। और Supreme court में बात करें, Supreme court में jca बोला जा रहा है और यहाँ पे बोला जा रहा है clerk. अगर सैलरी वाइज बात की जाए तो clerk की PUNJAB and HARYANA court, हरियाणा, इनमें सब, इनमें सबसे कम होती है, उसके बाद delhi में ज़्यादा होती है और सबसे ज़्यादा होती है Supreme court के अंदर। तो बिल्कुल ये याद रखना पैटर्न थोड़ा सा। अब बात की जाए नंबर ऑफ़ सीट्स की, तो 12 सीटें हैं आप लोगों की, जनरल की 9 सीटें हैं, एससी की 1 सीटें हैं और ओबीसी की 2 सीटें हैं। तो लगभग 12 सीटें हैं, लगभग या टोटल ही 12 सीटें हैं। तो नंबर ऑफ वैकेंसीज घटाई और बढ़ाई जा सकती है, आप सबको पता है। रिजर्वेशन की एक बात याद रखनी है आपको, the reservation for different category जो है वो मिलेगा आपको चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी के अकॉर्डिंग, जो उन्होंने अपने रूल स्टैब्लिश कर रखे हैं उनके हिसाब से। लास्ट टाइम अगर मैं आपको बताऊं, लास्ट टाइम इन्होंने एडवर्टाइजमेंट के अंदर ही मेंशन कर दिया था कि भैया जो एससी सिर्फ उसको मिलेगा जो चंडीगढ़ का ही होगा। मतलब अगर आप हरियाणा से भी एससी तो भी नहीं मिलेगा, PUNJAB से तो भी नहीं मिलेगा, आपको चंडीगढ़ रीजन से होना पड़ेगा, ऐसा उन्होंने लिखा था। लेकिन इस बार ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, तो आई थिंक वो आपको शायद अलाउ कर दे हरियाणा या PUNJAB को, शायद। बाकी भी देखेंगे इसके अंदर क्या लिखा है। लिखा है in case of sufficient required number of candidates are not available in the respective reserve category. मान लो इसका मतलब ये, मान लो 9 सीटें जनरल की, अगर मान लो जनरल के 7 बच्चे नहीं कर पाते उसको, तो एससी वालों को मिल जाएगी, देन द या ओबीसी और जब सबको मिल जाएगी। Left unfilled such reserve category में भी फिल्ड, तो उसको रिजर्व किया जा सकता है। ठीक है गाइस, ये सब डिवाइड है, ये सब बातें आपको ऑलरेडी पता होगी, आप सबने पढ़ा होगा। बात करते हैं एज की। जो एज है, देखो PUNJAB की court की एज हो चाहे हरियाणा की court की एज हो चाहे चंडीगढ़, इसमें एज में रिलैक्सेशन बहुत ज़्यादा है। अगर आप देखेंगे तो अगर delhi high court की बात की जाए और delhi district court की, तो उसमें अंदर से 27 हाईएस्ट एज होती है आपकी। लेकिन यहाँ पर Supreme court के अंदर 30 आई थी इस बार, लेकिन ये जो है PUNJAB and HARYANA court इसमें ज़्यादा होती है। जनरल की जो सीटें हैं एज की लिमिट है वो है 37, बहुत which is very very enough. और आपकी है जो मिनिमम एज है वो 18 साल की है। एससी की 18 है और हाईएस्ट है 42, ओबीसी की 18 है और हाईएस्ट है 40। अब आप कहेंगे सर इसमें एसटी का मेंशन नहीं है, हरियाणा के अंदर एसटी है ही नहीं, ना ही PUNJAB के अंदर एसटी है।
इस तरीके से इस, इस, इस वजह से यहाँ पे मेंशन नहीं है आपके। और जो सर्विस है एक्स सर्विस मैन उनका फोर्टी फाइव दे रखी है। इसके बाद क्वालिफिकेशन की बात की, देखिए सीधी सी बात है, देखो अगर आपको याद हो तो मैंने आपको Punjab and Haryana court में बताया था। Punjab and Haryana court के अंदर क्या है, Punjab and Haryana court के अंदर आपके पास पंजाबी होना ज़रूरी है स्कूल में, लेकिन यहाँ पर ऐसी कोई रिक्वायरमेंट है नहीं। टेंथ में अगर आपके पास हिंदी हो चाहे पंजाबी हो, पंजाबी नहीं है तो भी चल जाएगा हिंदी, और हमारे यहाँ हिंदी तो मुझे लगता है ऑलमोस्ट हर जगह होती है, साउथ और कुछ अदर स्टेट्स को छोड़कर, बट मोस्टली होती है, नॉर्थ में तो होती है खासकर। तो ये एलिजिबल आप सब है, अगर आप मान लो यूपी से और हिंदी थी आप तो भी एलिजिबल है, बिहार से हिंदी तो भी एलिजिबल है, ठीक है, हिमाचल से अगर हिंदी थी तो भी एलिजिबल है। लेकिन अगर आपके पास हिंदी और पंजाबी में से कोई नहीं है तो आप एलिजिबल नहीं है, ठीक है इस तो एक सीधी सी है। और चाहिए क्या इसके अंदर, इसमें चाहिए आप लोग ग्रेजुएशन, चाहे आर्ट हो कॉमर्स हो कोई भी चीज़ हो, इक्विवेलेंट लिखा हुआ है। तो बच्चे घबरा जाते हैं कि सर आर्ट है साइंस है लेकिन कॉमर्स नहीं है, तो इक्विवेलेंट लिखा है, इसका मतलब चाहे आप साइंस से ग्रेजुएट हो, चाहे कॉमर्स से, और चाहे किससे, चाहे आर्ट से, तीनों में से किससे भी ग्रेजुएट हो तो सबके सब एक्सेप्टेबल है इसमें। तो ग्रेजुएशन की बात यहाँ तक है, आपकी ध्यान रखनी है। तो ग्रेजुएशन का क्राइटेरिया इन्होंने मांग रखा है कि आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए, तो ग्रेजुएशन ठीक है, ग्रेजुएशन मांग रखी है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं आगे की चीज़ को। देखो, the applicant should fulfil the condition qualification on the last date of receipt, जो चौबीस नौ है उससे पहले आपको करनी पड़ेगी फ़ी पेमेंट, याद रखना इसको। डिस्क्वालिफिकेशन क्या क्या है, डिस्क्वालिफिकेशन देख लो। Who has entered into contract marriage में आप तो भी अलाउ नहीं करेंगे आपको, ठीक है। Who having a spouse living has entered into contract, मतलब कॉन्ट्रैक्ट और ये सब जो चीज़ें होती है उसमें आप पढ़ लेना, ये बहुत कुछ खास है नहीं आप लोगों के लिए। अगला है पे एंड अलाउंस। देखो इसमें इस बार मेंशन नहीं कर रखा ग्रेड पे, वैसे जो ग्रेड पे होता है वो थर्टी टू हंड्रेड होता है ग्रेड पे, और अगर आप thirty two hundred grade pay को अगर सैलरी को काउंट करेंगे, जो कि मैं आगे आपको बता दूंगा, तो काफ़ी ठीक ठाक सैलरी बनेगी आपकी, फोर्टी प्लस आपकी सैलरी आराम से बन जाएगी। तो ये हमारा लॉजिक है, ध्यान रखना इसको। बात की नेशनैलिटी की, तो नेशनैलिटी ऑब्वियसली आप India के होने चाहिए, ठीक है। फॉर रेगुलर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो जाएगा, ये हमारे काम की चीज़ नहीं है। Detail of fees very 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 important. जो आपकी फ़ीस है, देखिए हमें एक चीज़ है आप देखेंगे, चाहे आपका एसएससी हो, चाहे डी ट्रिपल एस बी हो और अदर जो स्टेट बोर्ड होते हैं, लेकिन सब अदर स्टेट बोर्ड भी है, तो उनमें कभी भी आपको फ़ीस इतनी ज़्यादा नहीं मिलती जितनी फ़ीस यहाँ पे मिलती है। देखो जनरल की जो फ़ीस है वो है four twenty five, facilitation charge है, फोर हंड्रेड एग्जामिनेशन फ़ीस है, तो टोटल हो गई आठ सौ पच्चीस रुपये। और हमारे कुछ बच्चे इतने महान हैं, खुद फॉर्म नहीं भरते, वो भरवाने जाते हैं, सौ रुपये वहाँ देते हैं, तो नौ सौ पच्चीस रुपये हो गए, तो लगभग हज़ार रुपये वो खर्च करते हैं फालतू के। तो मेरी एडवाइस ये है कि आप खुद फॉर्म फिल करना सीखें। अगर आप फॉर्म फिल नहीं कर सकते, इसके अंदर आप लोगों का कंप्यूटर का भी टेस्ट होना है, तो आप कैसे आप आगे जाएंगे। तो मेरी एडवाइस है फॉर्म फिल करने खुद से स्टार्ट कीजिए, ठीक है। इस तो इसकी फ़ीस है eight twenty five, S C O B C की फ़ीस है five twenty five, four twenty five दोनों की फैसिलिटेशन चार्ज सेम है, लेकिन इसमें एग्जामिनेशन फ़ीस कम है तो इनकी हंड्रेड कम हो गई तो फाइव ट्वेंटी फाइव होगी। तो ये फ़ीस में डिफरेंस है। बात की जाए स्पेशल इंस्ट्रक्शन आपके काम की नहीं होगी, इसमें एडमिट कार्ड का डेमो आ जाएगा, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है।
The applicant shall paste his photo duly attested by gazetted officer self attested on the e admit card. जब आपका एडमिट कार्ड आएगा तब आपको गजेटेड ऑफिसर से साइन करवाना पड़ता है, तो आपको उस टाइम पता ही लग जाएगा। डेमो के लिए भी आप लिंक यहाँ पे देख पाएंगे आगे चलकर। टेस्ट सेंटर आपको मिल जाएंगे हर जगह जहाँ भी आप जाना चाहते हैं, लेकिन मोस्टली आपको मिलते हैं, मैं बताता हूँ। Examination can be conducted anywhere state of Punjab, Punjab के किसी भी राज्य में, सॉरी सिटी में, हरियाणा के किसी भी सिटी में या फिर चंडीगढ़ में। इसके अलावा Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh and Delhi NCR candidates will ask be for preference regarding. जो बच्चे जम्मू एंड कश्मीर के, हिमाचल के, दिल्ली के, प्रेफरेंस डाल देना, आपको जो भी उनके अकॉर्डिंग वो दे देंगे। लेकिन मैं बताता हूँ मेनली आपका सेंटर PUNJAB में, चंडीगढ़ में, मोहाली में आसपास पड़ेगा या फिर चंडीगढ़ में पड़ेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना इसको। डेट ऑफ एग्जामिनेशन नवंबर में बोला गया है और मैं आपको एक बात बताता हूँ, PUNJAB and HARYANA court वाले बिल्कुल जो डेट देते हैं वो ले लेते हैं। अगर कोरोना नहीं होता कुछ दिक्कत तो आप लोगों का अक्टूबर के एंड में और नवंबर के बिगिनिंग में आपका टाइप पेपर है, तो मतलब आपके पास पूरा सितंबर और पूरा अक्टूबर है, तो ये दो ही महीने आपके पास अगर तैयारी करनी है इस पोस्ट की। मोड ऑफ सिलेक्शन क्या है आप लोगों का, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, जनरल नॉलेज है पचास की, मैं अभी आपकी स्ट्रेटजी भी लेके आऊँगा और PUNJAB, क्योंकि देखिए PUNJAB की वैकेंसीज आ चुकी है, चंडीगढ़ की आ चुकी है और हरियाणा की आएगी, तो मैं इनके लिए स्पेशली मॉक टेस्ट आपके लिए अनाउंस करने वाला हूँ एक वीक के अंदर, तो आप लोग मॉक टेस्ट वहाँ से खरीद सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। इट विल बी डेफिनेटली आपके लिए एज हो जाएगा, बहुत आप ऊपर हो जाएंगे भीड़ से। तो पचास नंबर की जीके आएगी। उसके अलावा ये इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, दो, दो घंटे का पेपर है, पचास की जीके तो आप जल्दी कर लेंगे देखो, लेकिन जो आपकी इंग्लिश है इसके अंदर ट्वेंटी का जो ऑब्जेक्टिव है, देखो ट्वेंटी का है ऑब्जेक्टिव ऑप्शन वाला, चार ऑप्शन होंगे, लेकिन थर्टी का है एसे लेटर, तो एसे दस का होगा, लेटर पाँच का होगा, प्रेसी पाँच की होगी, ट्रांसलेशन पाँच की, ऐसे ऐसे करके डिवाइड कर रखा होगा। लेकिन ये अच्छा, ये सारी की सारी चीज़ें आपकी काम आएगी आपको Supreme court के अंदर भी, ये सारी की सारी चीज़ें आएंगी आपके Delhi high court के अंदर भी, ये सारे क्वेश्चन आएंगे दिल्ली district court के अंदर। इसीलिए मैं आपको एडवाइस कर रहा हूँ कि अगर आप जेन्युइनली इंग्लिश सेक्शन में बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहते हैं तो you can purchase my course, जिसमें मैं ग्रामर, कॉम्प्रीहेंशन और वोकैब भी चला रखी है। अक्टूबर में आप लोगों का डिस्क्रिप्टिव का बैच स्टार्ट होएगा, तो ये दो महीने अगर आप ज्वाइन करते हैं इस कोर्स को, आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी किसी भी court के एग्जाम के अंदर। और अगर आपके जो पेपर आएंगे मैं पूरे के पूरे क्लास मतलब एग्जाम होने के बाद मैं सोल्व कराऊंगा यहाँ पर ही, तो मैं बता दूंगा कि मैं नाइन्टी नाइन परसेंट सिलेबस आपका यहीं क्लास के अंदर करा चुका था। तो ये चीज़ें होंगी आपके ध्यान रखना। थर्टी तो टोटल हो जाएगा हंड्रेड मार्क्स। इसमें एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चे ध्यान नहीं देते उसमें ये है कि आपको थर्टी थ्री परसेंट सब सब्जेक्ट में लेना पड़ेगा। मैं आपको बताता हूँ क्या कारण है। देखो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव में बीस में से बच्चे इजीली पंद्रह ले पाते हैं जो अच्छे होते हैं इंग्लिश में, जो मेरे स्टूडेंट तो सब ले लेते हैं। डिस्क्रिप्ट, इसमें अगर डिस्क्रिप्टिव की बात की तो उसमें भी अगर दस पंद्रह ले लिया आपने, मान लो पंद्रह ले लिए, तो आपके थर्टी मार्क्स हो गए, तो आपके फिफ्टी में से थर्टी हो गए, कोई दिक्कत नहीं। आपको लेने कितने थे हर सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट, मतलब पंद्रह से ऊपर लेने हैं, ठीक है, ऐसा मान सोलह से ऊपर मान लो। प्रॉब्लम क्या आती है, जनरल नॉलेज बच्चे पढ़ते नहीं, तो जनरल नॉलेज में बच्चों के बारह आ गए, यहाँ पे मान लो चालीस आ गए, तो भी बच्चा फेल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको दोनों में ही सेक्शन में, आपको इंग्लिश सेक्शन में और जीके सेक्शन में दोनों में थर्टी थ्री परसेंट लेने पड़ेंगे, ध्यान रखना। और unless he obtain forty marks in the, और टोटल आपको फोर्टी, देखो टोटल लेने फोर्टी परसेंट से ज़्यादा दोनों को मिलाकर मिनिमम, मतलब कट ऑफ जो आपकी जाएगी वो चालीस से तो ऊपर जाएगी जाएगी, तो अंडरस्टूड सी बात है। और दूसरी चीज़, आपको दोनों सब्जेक्ट में thirty three thirty three percent लेने हैं, मतलब ये भी ध्यान रखना। तो सोलह दूनी बत्तीस नंबर आपको दोनों के अंदर लेना है, तैंतीस नंबर लेने हैं मान लो आपको टोटल, टोटल ऐसा करके आइडिया है। तो कहने का मतलब ये है कि आपको सेक्शनल कट ऑफ का थोड़ा सा आइडिया रखना है कि थर्टी थ्री परसेंट दोनों में स्कोर करना है। पहला गोल आपका ये होना चाहिए कि आप जो आपका थर्टी थ्री परसेंट को आसानी से हो जाए, फिर उसके बाद पेपर इतना मुश्किल होगा नहीं। अगर आप, मैं देखो गारंटी दे रहा हूँ, मैं गारंटी अश्योरिटी नहीं दे रहा, मैं गारंटी दे रहा हूँ, अगर आप बैच ज्वाइन करते हैं मेरे वाला तो मेरी अश्योरिटी आपके किसी बच्चे के चालीस से कम नहीं आएंगे अगर आपने पूरा कंप्लीट डिस्क्रिप्टिव और, और टीयर वन ले लिया तो, ठीक है। ये मेरी अश्योरिटी आप लोगों को, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग है इसके अंदर, for every wrong answer one fourth जो हमारा नॉर्मल होता है एसएससी टाइप। और इसके अलावा ये बता दिया थर्टी थ्री परसेंट, क्या इसमें सिलेबस दे रखा? नहीं, सिलेबस नहीं दे रखा। हाँ, वर्ड की बता रखा है, टाइपिंग होगी आपकी थर्टी वर्ड पर मिनट मांग रखी ना, इंग्लिश की थर्टी वर्ड पर मिनट होगी, ध्यान रखना इसको। जो कैलकुलेट होगी, जो भी आप वर्ड टाइप करेंगे, number of words type minus mistake divided by ten, तो इस तरीके से आपकी टाइप हो जाएगी, ठीक है, प्रैक्टिस। पार्ट टू है आपका वर्ड प्रोसेसिंग टेस्ट होगा, check only of this candidate who secured four और मोर। स्प्रेडशीट बनवाई जाएगी आपसे, नॉर्मल सी आपसे पूछा, आपको बस क्वालिफाइंग है, मतलब इसमें चार से ज़्यादा नंबर लेने कोई दिक्कत नहीं, चार या चार से ज़्यादा, जो कि ईजीली आ जाते हैं। देखो अगर आपको याद हो, अगर आपने स्टेनो दिया है PUNJAB या चंडी, PUNJAB and HARYANA का, तो वहाँ पे बहुत बच्चों को फेल कर दिया गया क्योंकि उसमें इतनी एप्लीकेशन चली गई थी, क्योंकि उसमें एग्जाम था नहीं, बच्चे सारे के सारे ने सबने अप्लाई कर दिया। प्रॉब्लम वहाँ पे हुई, सीटें ज़्यादा होने की वजह से उन्होंने क्राइटेरिया बदल दिया, नंबर ज़्यादा मांग लिए, तो बच्चों से वो हुए नहीं। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर पहले आप दो चीज़ें क्वालिफाई करोगे, पहला है टीयर वन, फिर आप दूसरा टाइपिंग करोगे, और तीसरा आप फिर ये करोगे, तो इसलिए वो इतना टफ रखेंगे नहीं। That will not be you know big hurdle for you, आपके लिए ज़्यादा हर्डल नहीं होगा वो चीज़, ठीक है, वो कर पाएंगे आप, तो ज़्यादा हर्डल होगी नहीं इसकी, आप कर पाएंगे उसको, ठीक है। अभी आपको देखो, मेरा अभी गुरु मंत्र भी देता हूँ, क्या आपके लिए इंपॉर्टेंट है सबसे। ये टेस्ट हो जाएगा आप लोगों का, आंसर की नॉर्मलाइजेशन सिस्टम है सारा, ये सब चीज़ें आपको बता दी जाएगी क्या क्या चीज़ें हैं इसमें। और चीज़ें आपके लिए कुछ खास है नहीं, अगर स्टिल आपको कोई डाउट है आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। हिंदी इसमें मांगेगी, आप अदर स्टेट के आप कर सकते हैं। कट ऑफ वगैरह इसके लिए मैं बहुत ही जल्दी वीडियो लेके आ जाऊँगा आपके लिए। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, देखो, जो भी बच्चा चाहे PUNJAB and HARYANA court में लगना चाहता है, चाहे delhi district court में लगना चाहता है, चाहे delhi high court में लगना चाहता है, supreme court में लगना चाहता है, चाहे PUNJAB HARYANA court के CHANDIGARH court में लग जाता है, इन सब के लिए दो चीज़ों का सिलेक्शन मंत्र है। पहला है आपकी इंग्लिश, जिस बच्चे की इंग्लिश अच्छी है और जिस बच्चे की टाइपिंग अच्छी है उसका सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता है court के अंदर, ये मेरी अश्योरिटी है, आप ध्यान रखिए इस बात को। लेकिन जो बच्चा टाइपिंग नहीं कर रहा, सिर्फ इंग्लिश इंग्लिश पढ़े जा रहा है, चाहे मुझसे ही पढ़े जा रहा है, चाहे किसी से पढ़े जा रहा है, वो भी सिलेक्ट नहीं हो पाएगा। टाइपिंग और इंग्लिश दोनों को साथ में रखकर करना पड़ेगा, और जो बच्चे दोनों को साथ में करेंगे उनका कोई सिलेक्शन रुकेगा नहीं। तो ये LearnSure का था एनालिसिस। अगर आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो you can leave, you do not watch, ठीक है guys, thank you so much.